नमस्कार दर्शक बन्थ। अथा सत अथा गप। प्रक्रुतिर कोलरे थिवा उतरा खंडरयका अध्भूत गुम्फा। ए भलेक गुम्फा जहाकी भूमिरू सहेफूट तलकु गलेहीं देखा जाए। गुम्फारे रहीची दसो हजारू अधिक मोड़। गुम्फार अनेक रास्तारे आजीवी मनिसर पादपडिनी। गुम्फा विशरे अधिक खोल्ताड परे आमे जानिलू जे एहुची सेई गुम्फा जहार बर्णना सकंध पुराणर मानसो खंडरे करा जाईछी। मान्यता रोहीची ए गुम्फारे बासो करंती तेतिसो कोटी देवता। दाबी हुए जेव मनिसर गुम्फार सेशो भाग जाए पहुची बारे सफळ हुए ताकु देखा जाए देवतांक अलोकीक संचार। एका संगरे देखा हैब चारी धाम ब्रह्म्हा विश्णुवेबंग महादेबंकर एका संगे दर्सन अभब। गुहाजाए कॉलिजुगों सेशो हिवाने हुई थिवा भविश्ववानी रप्रमाणवी एक गुम्फार रणची। तो चालन तु देखिवा से अध्धूत संचार को आउँ जिवा से गुम्फार रहस्यमयों एबंग रोमान चकर रास्तारे। ये है इस गुफा का रास्ता ही मोहाना आप देख रहे हैं और चोटा सा मोहाना है और इसी रास्ते से उतर कर आमें गुफा के अंदर जाना हुदार तो कि देख सकते हैं कि बेहद मुश्किल है बिल्कुल एक छोटा पतला मुहाना है जिसके जरीए इस गुफा में उतरा जाता है इस गुफा का सबसे पतला एरिया आप देख सकते हैं आप एक इंसान के घुसने की ही जगह है कि गुफा कांथ है और आप देख सकते हैं कि फाइट इतनी ज्यादा नीचे है कि यहां आप सिवाए लेट कर जाने के आपके पास कोई दूसरा चारा नहीं है कि यहां रस्ता जो है वो बहुत ज्यादा संक्रा है इसमें अब खड़े ओके नहीं जा सकते हैं कि इसका पुराण में ऐसा जिक्र है कि आदमी आएगा धर्म से ही और लेकिन जाना उसको मोक्स के अंदर है पांच मीटर पर गर्व है उसके बाद गर्व के बाद फिर इनकी पूँच है लेकिन वो अत्यंद तंग मार गये तो पुराण में ऐसा उल्लेख है सिकन्द पुराण में जो आदमी यहां चला जाएगा इस गुफा में उसका भी दुवारा जन्मन नहीं होगा जिस दिन कल्यू की इस प्रमांड को छूलेगा उस दिन सिष्टी का अंतव जाएगा पातलो भोबने शुरुरो एक काहाणी आमा मनाको विश्वास हो न तुला तुला किन्तो एहाको अंधा विश्वास कही आमें मनावी करी परे न तुलो एह दोंदुरु बहरीबाको आमा पाखरे गोटी ए रास्ता तीला आमें सेठाकु निजे जाई घटनार सत्यता परिख्या करीबा एक गुम्फार केची अंसा स्रधालंको पाई खोला जाई छी किन्तो आजे वे अनेक रास्ता एभली रही छी जेवटी मनिस आजे जाई पादो देई परेगे से रास्तारे जिबा पुर्बरू आमुकु भी अनेक चेताबनी द्या गला आमुकु क्वा गला गुम्फा वितरे आलोकर ब्यवस्ता नहीं गुम्फार सेशो पर्जन्त जिबाकु हेले आमकु सहे फूर्ट तलकु जिबाकु परीवँ केचिस तानडे अमलो जान परिवान कम हेवा बिपद सुष्टी करीवारे गुम्फारे अधिक समय रहीवा भी संभाप नुहे एते सबु बाधाय बंग चेताबनी परेबी आमें पाताल अभोबने शुरण सत जानिवाकु प्रस्तु थेलू आमें निस्पती ने सारी थेलू परिणाम जहाबी हेवु आमें गुम्फार सेशो पर्जन्त जिबू आउ खोलताड करीबू जे एक अथा केते सत आउ केते गपा। किछी एभली राष्ता आड़कु जेउठी आगरू मनिस्षर पाद पड़ी नी। जेउठी एका सांगे चारी धामर दस्षनक्वे। जेउठी अंधकार भीतरे देखा जाए मानो सरबरोर धारा। ताबी हुए एठारे अचंती तेती स्कोटी देवी देबता। जेउठी आजी बी रहीची कली जुग सेसहे बाकु हुए थीबा दोईबा बानीरा प्रमाना। आजी चालंतु जीबा धरनीरा गर्फरे थीबा एक अध्भुत देवलोकुन दस्चन करीबा। देवतांको अपहंच अलोवटीक संसाररे पादो देबा। किन्तु टिकीए सतरकतार सहुआ। कारण एठारे गोटीए भुल्रमाने भुत्युकुनिमत्रन देबा। चालंतु आजी खोजिबा धर्म, आस्था और विग्ज्यान मजिरे थीबा एक पौराणिक काहानीरा सत। सकंधपुराण जहाकु लेखा जाईतिला हजार हजार बप्सपुर्वे। जहार मानस खंदरे रहिछी पाताल अभुबने शोर्र बन्नोना। जहाको देबलक कुहाजाईची। कुहाजाए एठारे रुभन्ती तेतिस कोटी देबी देबता। जहाकु शुरुष्टिरो आरम्भबली कुहाजाईची। आउ से सबी। न्यूस 18 टीम भी भारी पडिला रुथेवी ओ पाताल मजीरे थिवा सही अथुत संचार रसंधान रही। प्रक्खु तोरे पुराणा बर्निता एक कहाणी सब्ता नागपव। नमस्कार मैं हूं सेयद सुहेल। और जिसके रहसे आज भी इनसानी पहुच के बाहर है। देवा भुमे उत्तरा खंडरे देवा तांकस एही संचार कु खोजिबाकु आमे पहंचे थिलू बिधोरा गड़। किन्तु पाताल कु थिबाद द्वार आजी भी हिमालयोर एही अंचलरे रही छी। पाताल भुमनेश्वर के पूरे रास्ते में जगा जगा इस तरहां के बोट लगे हुएं जिन पर लिखा है कि गाड़ी ध्यान पूरवक चलाएं क्योंकि सड़क पर बरफ हो सकती है। यहां पर बरफ सर्दियों के मौसम में होती है, अभी तो काफी गर्मी है, बरफ यहां पर नहीं है। लेकिन शायद इस गुफा का पता इतने सालों तक, इतने दशकों तक, इतने युगों तक इसलिए नहीं चल पाया क्योंकि यह पूरा एरिया जो है बरफ से ठगा रहता है। और चंद महीनों के लिए इस पर से बरफ हटती है। पिठरा गडरे पहंचिवापरे आमें जानिवाकु पाईलू, पाताल अभुबनेश्वर्र सही अथ्फुत गुम्फारे के बड़ देवलोकर रहस्चनु है। पुरान अनुष्थारे एही गुम्फा कोईलाश मानो शरोबर जात्त्रा रो एक गुरूत्व पुर्ण अन्सो थिला। तो इसकंद प्रवाण के मानो श्खंड में उसको केलास यात्रा काई पड़ाओ कहा गया। तो अयुद्ध्या के राजा मानधाता ने सत्यूग में कहते हैं अयुद्ध्या से केलास तक जितनी भी आत्रा में गुफायें रखती थी उनको जोड दिया। अब ऐसा है पाताल तो नाग जातिका है और ये बिन्ना के सारे इलाके में नागों के गाउं-गाउं में अड्डे थे तो ये नंदिबंश के नाग थे। पाताल अलोपो माने नागो लोपो। सुनिकी लागिला सेठारे हुएता नागो सापन करो एक अध्फुत दुनिया थी बो अंधारिया गुम्पा थी बो आउ देबतां कुने इकिछी एभली रहस्चे थी बो जहा आजी बी उन्मोची तो हुई पारी न थी बो रहस्यों रोमान्च भरा जात्राडे समय हीची एक छोटा ब्रेक रहुआ अधा सत अधा गप पाताण लोका भुबने सुरणे आमें जहाबी देखिलू से सबु चकीत करीवाभडी विष्ची तक्ता किन्तु गुम्फार ए स्थबु इलाकारे साधालेन स्रथालू सहजरे पहुँची परीवे। असली चालेंज तो आगोकु आसिवार थिला। आगोकु पढ़ो बडु आमें एभली स्थानरे पहंची सारी थिलू जेउटी हजार हजार रास्ता निज़ निज़ भितरे छंदी हुई थिले। आमकु कुहागला एई रास्तरे आगोकु गले मानो स्वरवर्र पानी मिलीब। यहाँ पाखरे देखा जिवा भगवान सिबंक आस्थान। आउँ सेश्व परज्यारे ब्रह्म्हा बिस्टुनुए बंग महादेवंक दर्शन मिलीब। जात्रा कटी न थिला, किन्तो स्वतो जानीबा कुहेले आगोकु जिवा बेतिता आमो पाखरे दितियो रास्तावी न थिला। किछी किलोमेटर जिवा परे आमे सही धामो पाखरे पहंचीलू। भक्तंक भिड़ो लागी थिला। संखर ध्वनी श्रुष्टी करू थिला, एक भिन्न परिमेशा। मंदिर घंतिर स्वर आमो कु जमिती दिजो आड़ा कु डाकु थिला। मंदिर रे पहंचीला परे आमोर भेट हेला, मंदिर समितिर जणे सदस्चंक सह। आउ पाताल अभुबनेश्वर कु नहीं रुआ काहाणी आमो स्थाम नारे थिला। के तीस करोड देवी जेवताव के साथ में भग्वान संकर पाताल भुनिशर में बिराजमान है। पाताल भुनिशर भग्वान संकर्जी का गोपनी उस्तान है। किछी समय पादरे चालिवा परे आमे थिलू पाताल अभुबनेश्वर्र मुख्य मंदिर निकटरे। जे उठु आरम्भ हुए पाताल गुम्फार रास्ता। एमितित प्रतिदिन हजार हजार स्रत्थालु आसी थान्ती। किद्दू अंधोकार वितर थिवा से गुम्फा वितरों कु जिवा पाईं। बहुत कॉम लोको साहसो जुटाई पारंती। प्रिस्पत्ति नई सारी थिलू। रास्ता जेते कटिनों हुई थाऊ ना कहिकी। आजी आमे से गुम्फा वितरों कु जिवू। आउ प्रथम अथरों क्या मेरा रे देवा लोकों को संसार कु सारा वितरों कु देखाईग। पाता जुलिश्वर गुफा तक हम पहुँच गए हैं और ये है इस गुफा का रास्ता। ये मुहाना आप देख रहे हैं बहुत छोटा सा मुहाना है और इसी रास्ते से उतर कर हमें गुफा के अंदर जाना होता है। तो चलिए सफर शुरू करते हैं उस जगा का जहां पर कहा जाता है के चारों धाम मौजूद हैं जहां पर आपको हर वो आलोकिक शक्ती देख में को मिल जाएगी जो शायद इस दुनिया में आपने नहीं देखी हुए। आमो टीम शेही गभीरो उन्धारिया गुम्फारे पादो देई सारी दिला। पातालर शेही देवलोको कुदेखी बाको हेले आमोकु प्राय पंच्यान बे फुट तलकु जिबाकु धेब। अबस्य एबे गुम्फारो किछी स्थानोरे आलो करो ब्यमस्था करा जाई छी। किन्तु आजीवी गुम्फा भीतरे नहीची एक बिचित्र अंधकार। गुम्फारे थिबा एक जन्जीरोकु धरी आमे तलकु अल्धाईलू। एक गुम्फार्टी प्राए आठो हजार बर्सव पुरुना। किन्तु पौराणी को मान्योतानु सारे अस्टम सताथ थिरे और थात पड़ी जुगरे एहरा संथान पाई थिले आधी गुरू संकरा चाच्चिय। कि यह रास्ता आप देख सकते हैं कि बेहद मुश्किल है बिलकुल एक छोटा पतला मोहाना है जिसके जरीए इस गुफा में उतरा जाता है और यह दोनों तरफ चेंज है जिनको पकड़कर आपको इस गुफा के अंदर उतरना होता है। आप देख सकते हैं कि जब इस गुफा को ढूंडा होगा आदी शंकर अचारे ने तो उनको कितनी ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा होगा। सौ फीट गहरा रास्ता है जिसके जरीया आपको उतरना होता है इस गुफा के अंदर सबसे मुश्किल काम मुझे लग रहा है इस गुफा में यही है किस तरहां से इस गुफा के यहां पर बहुत बड़े बड़े पत्थर हैं बहुत सारे ऐसी चीज़ें जिनसे आपको चोट लग सकती है इसलिए आपको बहुत ज्यादा ख्याल रखना होता है अभी तो लाइट्स का यहां पर अरेंडमेंट किया गया है यहां पर चेन है जिसके थारे आप उतर सकते हैं पहले इस तरह का कोई अरेंडमेंट मौजू आपर एक इंसान के घुशने की ही जगा है सिर्फ बहुत मुश्किल से आप यह करीबन टीम मीटर का एरिया है जिसको बहुत ही छोटा मौहाना है इस मंदर जाना रहस्यों रोमान चों भरा जात्रा आगों को भी जारी रहिवा किन्तु एवे समय हुई छी एक चोटा ब्रेक रहा हूँ रुफा में बहुत सारा इस रास्ते में एरिया ऐसा भी है यहां पर आपको बैट के चलना पड़ता है जैसे अभी है यह गुफा कान्त है और आप देख सकते हैं कि हाइट इतनी ज्यादा नीचे है कि यहां आप सिवाए लेट कर जाने के आपके पास कोई दूसरा चारा नहीं है मेरी भी करना पड़ेगा अब जेते जेते तड़ों को अल्हाओ थिलू फ्रुदायरस बंदन शेती की सेती की बढ़ू थिला कारण भूमफारे अम्रो जानार परीमान खूब को तो आखर हम उस एरिया में पहुच गए जहां से सीडियां शुरू होती है और ये सीडियां नीचे एक खुले एरिया में निकल रही है भी में नीचे उतर के आपको एरिया दिखाऊंगा तो एक बहुत मुश्किल रास्ता है नीचे उतरने का लेकिन एक बार जब आप नीचे आ जाएंगे तो आप महसूस करेंगे कि आप ऐसी जगह पर हैं जहां पर कोई नो कोई शक्ती जरूर मौचूद है एक ऐसी शक्ती जो इस बिल्कुल छोटी सी संकरे रास्ते से आपको उतरने की ताकत देती है जहां से उतर कर आप नीचे आपाते हैं और फिर यहां पहुंच कर आप महसूस करते हैं कि आप एक एक खास जगह पहुंच गए हैं आमों को खुआ गला आमें गुंभारे जहां किछी भी देखिवू तहा कोणों से शिर्पवकार त्यारी करें बरंद इस सभू किछी भगवान ब्रह्म्हांद को सुष्टी तो आखिरकार एक बहुत मुश्किल सफर तै करके उस गुफा में अमुतर चुके हैं जिसका जिक्र इसकंद महापुराण में मौजूद है यानि पाताल भूवनिश्वा और इस गुफा में गुफा के प्रबंदक नीलम भंडारी जी अब हमारे साथ हैं जो हमको इस गुफा के इतिहास के बारे में बताएंगे और आखिर यहाँ पर क्या है इतना खास के युगों से इस गुफा के जिक्र पुराणों में भी मिलता है और हर कोई इस गुफा तक पहुचने की इच्छा रखता है आमें बुराणों रे पढ़ी चुजे एक दुथे भी सेशो नागं को मस्तो करे रही छी आउँ आजी रोए जात्रा रो आरंभवी सेई कहाणी दू आरंभवेला सर्व पर्थम आप लोगों का पाताल में स्वागत है पाताल में जो सबसे पहले देखे जाते हैं वह हैं सेशनाग है यह शेशनाग का शेप आप देख सकते हैं आपने तस्वीरों में देखा होगा और आप देखिए पूरा फन का साप के फन का शेप यहां पर इस गुफा अपने उपर समाया है यह सब क्या है पनी जी इनके मुमा हमने प्रवेश लिया है तो हम हैं कहां विश्णो सया के अंदर हैं यह पूरे दाथ सेश्टनाग जेने दिखाएं अपने अलग-अलग ताइब के पत्थर आप देख रहें अंदर यह पूरे इनके दाथ है और इनके बीच माँ देखें यह उनकी विश थहली है अचा यह जो खाली जगा है जी ओ जी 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 यह जी जी यह संटर वाड बलाक और यह बिल्कुल यह सचा ताव…. जी ज जहर होता है विश होता है ये विश्थेली है सैश्नाक जेकी तो इस फन का जो है यही महातम में है यहां से फिर जो है आम पाताल के अगले पड़ाओ के ओर चले आमें गुम्फारों जेते तड़कु जाऊ थीलू आम अरो सामना हेऊ थीला पुराण और अन्वानु आ कहानी सुधिता किछी बटागलापऊरे आमें देखीवाद करें पाइलू पानो आक पुति रहागा कुण्ड अब यह आप देख रहे हैं सब्सकारै ये पूरा कि पतिके आकार में इसका पूराणिक महातम में है राजा परिक्षित थे उनको ये शराब था कि तुम्हें कोई नाग दंक मारेगा उसके बाद तुम्हारी मौत होगी तो उनका लड़का जब जन्वेजय हुआ तो उन्होंने सोचा कि दुनिया के जितने भी नाग है अगर हम सब को जला दिंगे तो कुन सा नाग उनको मार पाएगा यहले के तोता है हुंआ तो उनलोगोंने क्या किया इस स्तान पर सरपेश्ष्य यग्य किया सर पेश्य यक्य! वो क्या होता है पर्यदगी Suppeche है वहुँआ कि जितने भी पाताल के नाग है सब इसकूंण में जलाए है तो एक नाग इस यग्जी से भाग गए थी जिनका नाम क्या था तक्षक बाद में उन्होंने राजा परिश्चित को डंग बार दिया तो वो नाग कुन से थे यह हैं अच्छा यह जो आप देख रहे हैं यहां से गए और यहां से इनुने टन लिया और यहां से इनुने फिर तन लेकरके यह इनकी जिवा हैं जो साब रेगनी में इकलता है तो वो जो तक्षक हैं वो आज के दिन भी इस पाताल में हैं यह प्रमान है चोटान अरे थी बाए याक्पूती एक नागरो हुई थी बामने ही उतिला आमो कुखा गला एस सबु किछी मणी स निर्मित अनुहे तो एहां प्रक्पूती रोएक संजोग ही पारे किन्तु गुम्फार चारी पठे थी बा एभडी हजार हजार संजोगों भी संभवनुहे तो पाताल भुमनेश्वर में अब जो रास्ता है यह आप देख रहे हैं चारो तरह यह शेष्णाक की रीट की हड़ी है और गुलाई और शेप आप देख सकते हैं बिल्कुल रीट की हड़ी की तरह है तो सेष्णाक के मूँ से अमने प्रवेश लिया यह जमीन में आपको देख ली ना पूरी रीड है अच्छा जिनके उपर हम चल रहे हैं यह सारे जिस तरह का हड़्डियों का शेप होता है बिल्कुल उसी तरह से शेप बनाऊ है यह सब नैचरल एसर जबकि यह जो रीड क रीड की हड्डियां है यह आपके मिट्टी में बनी है लेकिन यह अभी तक जूंकेतियों है यह बहुत इंपॉर्टन बात है आप समझ सकते हैं कि यह तो पत्थर है जो दिवारे हैं वो पत्थर है और काल्सिफिकेशन की वज़ा से शेप्स बनें लेकिन जमीन में इस तर आगा सापर मेरुदंड हाडवली लागु थिला मनरे उस्चाह बढ़िवारे लागु थिला कारण आमे जहाबी देखी थिलू से सबु गुमफार आरंभ मात्र थिला आमे जानी न थिलू आमे बुमफा भितरोकु जेते आगोकु जिबू किछी अथ्फूत शमतकार किछी बिचित्र रहस्य आमकु अपेख्या करी थिबू एतो थिला जात्रार आरंभ मात्र समयो सहित आमा उस्चाह बढ़िवारे लागी थिला आमे जानी थिलू आगोकु जहा किछी बिदेखी बू ताहा आमकु जकीत करीवा निस्चित्त मनेरे अनेक प्रस्ट न थिला अनेक आसंकाबी आगरे कण अची सेरे कीछिवी अनुमान करीबाकु मना प्रस्थूत न थिला किन्तु गोटिये कथा स्पष्ट थिला आमे आगोकु बढ़िवू आमरे अध्भूत जात्रा आगोकु भी जारीड हो हीब आमे आपणंकु से अलोकी कवेबं अध्भूत दुर्श्य आगोकु निस्चित भाबरे देखाईबू देखु तान्तु अधा सत अधा गपा। नमस्कार